हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सबका और एक नए वीडियो में। तो बच्चों, लास्ट वीडियो में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके थे about an introduction about animal nutrition. Animal nutrition का इंट्रोडक्शन के बारे में हम लोग बात किए थे, जहां पे हम डिस्कस किए थे कि डिफरेंट डिफरेंट जो ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं उनका मोड ऑफ Nutrition कैसे होता है, वो अपना खाना जो है वो कैसे खाते हैं। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं about the process of nutrition, कि जितने भी ऑर्गेनिजम्स होते हैं या फिर जितने भी मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म या फिर जिनको हम एक कॉम्प्लेक्स एनिमल बोलते हैं, तो ये कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म में या फिर कॉम्प्लेक्स एनिमल में ये पूरा का पूरा Nutrition का प्रोसेस जो होता है ये कैसे होता है, आज हम इसके बारे में ही डिस्कस करने वाले हैं। तो स्पेशली हम लोग किसके बारे में बात करेंगे, we are talking about the holozoic nutrition. Holozoic nutrition. तो अभी बात आता है कि ये Holozoic nutrition क्या होता है। तो बच्चों, जितने भी कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिजम्स होते हैं, चाहे आपका लायन का बात कर लो, टाइगर का बात कर लो, या फिर फिशेस का बात हो जाए, या फिर इवन ह्यूमन का ही बात करते हैं, तो ये सारे के सारे क्या करते हैं, ऑल द ऑर्गेनिजम्स और all the complex organism they are performing holozoic nutrition. और Holozoic nutrition क्या होता है, the types of nutrition in which we generate take the food through the mouth. हम क्या करते हैं बच्चों, हम जो खाना रहता है हम अपने मुंह से लेते हैं और बाकी सारा का सारा प्रोसेस जो होता है, जैसे खाना का टूटना, खाने का यूटिलाइजेशन होना, ये सारे क्या होते हैं हमारे बॉडी के या फिर हमारे इनसाइड द बॉडी होते हैं। हो गया। और इसी तरह का जो Nutrition होता है इसी को क्या कहा जाता है बच्चों, इसको Holozoic nutrition कहा जाता है। जितने भी कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिजम्स होते हैं या फिर जितने भी कॉम्प्लेक्स एनिमल्स होते हैं, ये सारे क्या करते हैं बच्चों, Holozoic nutrition करते हैं। तो ये Holozoic nutrition जो होता है बच्चों, ये खुद से ही पांच स्टेप इसमें रहते हैं, या फिर the process of the nutrition in case of holozoic nutrition they have five steps, इनके पास पांच steps होते हैं। और आज इस वीडियो में हम वो पूरे के पूरे पांच स्टेप को पढ़ने वाले हैं। तो चलिए बच्चों आगे देखते हैं क्या होता है। तो सबसे पहला steps क्या होता है, जो पहला steps हमारे पास निकल के आता है बच्चों, क्या, Ingestion. Ingestion मतलब क्या है, the process of taking food, जिस प्रोसेस से हम लोग अपना खाना खाते हैं, the taking of food is known as ingestion. हो गया। जैसे कि हम हमारा जो है वो मुंह से खाना खाते हैं, हो गया। इवन if जो टाइगर भी होते हैं या फिर काउ, बफेलोस, ये सारे के सारे क्या होते हैं, अपने मुंह से ही अपना खाना खाते हैं बच्चों। तो जिस प्रोसेस से हम अपना खाना लेते हैं उसी को ही क्या कहा जाता है, this particular process is known as the ingestion, और taking the food to the mouth is known as the ingestion बोल के कहा जाता है। Then what next, ingestion के बाद क्या होता है बच्चों, जैसे आप लोग नॉर्मली खुद को ही एनालाइज करो, आप लोग क्या करते हो, जैसे कि मुंह में हम लोग खाना डाल देते हैं तो उसके बाद क्या करते हैं, चबाना चालू करते हैं, या फिर जो फूड हमारा जो मैं जैसे आपको पहले ही बोल चुका हूं कि क्या होता है, ब्रेकिंग डाउन ऑफ फूड होता है, और जिस प्रोसेस से हम लोग ब्रेक डाउन करते हैं वो कॉम्प्लेक्स फूड को, इसी को ही क्या कहा जाता है बच्चों? Digestion कहा जाता है। तो ड-, क्या होगा Digestion बोलने से क्या होगा बच्चों? The breaking down of complex component into the simpler substance. तो जैसे कि आपको इसमें से देखने की कोशिश करो तो क्या होता है, लेट सपोज मान के चलो कि ये हमारा एक फूड है और यहाँ पे सारे के सारे न्यूट्रिएंट्स और कंपोनेंट जो है एक तरह से मान के चलो पूरा का पूरा कॉम्प्लेक्स फॉर्म में जो है यहाँ पे रहता है। और ये इतना कॉम्प्लेक्स होता है कि हमारा बॉडी जो है इनको यूटिलाइज नहीं कर पाता। तो हमारा बॉडी क्या करता है, कुछ ऐसे प्रोसेस करता है हमारे बॉडी के इनसाइड में या फिर हमारे बॉडी के अंदर इसके ऊपर कुछ ऐसे काम होते हैं या फिर ऐसे एक्शन होते हैं ताकि ये पूरा का पूरा चेंज जो होता है ये किसमें होता है आपका जो है छोटे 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 कॉम्पाउंड्स में आपका जो है या फिर सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। और जिस प्रोसेस से ये टूटता है बच्चों उसी प्रोसेस को ही कि क्या कहा जाता है, Digestion प्रोसेस कहा जाता है। हाँ, एंड ऑब्वियसली ये जो कुछ भी आपका ह्यूमन में अलग होते हैं, ग्रास ईटिंग एनिमल्स में अलग होता है, एमीबा में भी आपका जो है वो अलग होता है। तो Digestion, तो सबसे पहले हम लोग क्या किए, the first process we generate take the food through the mouth, हो गया, माउथ से लेते हैं या फिर किसी और मोड से भी ले सकते हैं, तो इसी को क्या कहा जाता है, ingestion. Then the food which we are taken, जो खाना हम लोग लिए उनको छोटे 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 पीसेस में या फिर सिंपलर सब्सटेंस में तोड़ने का जो प्रोसेस होता है इसी को क्या कहा जाता है बच्चों, Digestion बोल के कहा जाता है। देन नाउ अभी ये हमारे सारे के सारे फूड क्या हुए, छोटे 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 या फिर सिंपलर सब्सटेंस में कन्वर्ट हो चुके हैं। तो अभी इनका काम क्या होता है, दे Absorption स्टार्ट। तो हमारे सेल जो होते हैं, हमारे ब्लड वेसल जो होते हैं, ये सारे के सारे जो नेसेसरी न्यूट्रिएंट्स रहते हैं ये सब कुछ वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं। और हमारे बॉडी में भी, या फिर हम आगे पढ़ने वाले हैं कि हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन में वो कुछ ऐसे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन प्रेजेंट रहते हैं, they are known as the villi. और विली भी क्या करते हैं बच्चों, फूड को जो है वो जनरली एब्जॉर्ब कर देते हैं, एब्जॉर्ब कर देते हैं। और with the help of blood vessel, हो गया, ब्लड वेसल इनको क्या कर लेगा, हर एक सेल के पास हमारा ये जो एब्जॉर्ब फूड जो रहेगा ये इसी एब्जॉर्ब फूड या फिर जो डाइजेस्टेड फूड जो रहेगा इसको ट्रांसफर कर देगा। और उसी प्रोसेस को क्या कहते हैं बच्चों, Absorption बोल के कहते हैं। तो क्या होगा, the process of passing the digested food, मतलब एक बार कन्वर्ट होने के बाद या फिर सिंपलर सब्सटेंस में कन्वर्ट होने के बाद ये क्या होता है, with the help of blood vessel ये क्या होता है, हमारे बॉडी के हर एक या फिर अलग अलग पार्ट में ये ट्रांसफर हो जाता है और उसी को या फिर एब्जॉर्ब हो जाता है, इसी को क्या कहते हैं बच्चों, Absorption बोल के कहते हैं। समझ में आया? तो बच्चों अभी बात आता है what after the absorption. Absorption के बाद क्या होता है बच्चों, फूड तो हमारे सिंपलर सब्सटेंस में कन्वर्ट हो गए, हर एक सेल को चले गए। तो हर एक सेल क्या करेंगे बच्चों, ये जो एब्जॉर्ब फूड जो रहता है, ये फिर जो सिंपल सब्सटेंस जो फूड जो कन्वर्ट हो चुका है उसी फूड को वो यूटिलाइज करेंगे किसमें, एनर्जी कन्वर्ट करने में। जो खाना खाते हैं, हम लोग बहुत बार पहले से पढ़ चुके हैं कि क्या होता है, जो खाना खाते हैं उससे एनर्जी मिलता है। तो वो एनर्जी कौन से प्रोसेस से मिलता है बच्चों, उसी खाने को जो हम लोग खाना खाते हैं या फिर फूड डाइजेस्टेड होने के बाद वो एब्जॉर्ब हो जाता है और उसी एब्जॉर्ब फूड के ऊपर हमारे जितने भी सेल होते हैं ये इनको कन्वर्ट करते हैं या फिर उसको यूटिलाइज करते हैं। Assimilation का सिंपल मतलब आप लोग याद रखो कि यूटिलाइजेशन, जो डाइजेस्टेड फूड जाता है उसको यूटिलाइज करते हैं किसमें, टू रिलीजिंग ऑफ एनर्जी में। किसके हेल्प से, with the help of oxygen. Oxygen के हेल्प से ये सारे के सारे जो फूड रहते हैं ये कन्वर्टेड होते हैं किसमें, एनर्जी में, और वही एनर्जी हमारे वेरियस पर्पस के लिए यूज होता है, जैसे ग्रोथ के लिए हो गया, रिपेयर के लिए हो गया, रिप्रोडक्शन के लिए हो गया, जिंदा रहने के लिए जिन जिन चीजों का जरूरत होता है, इन सारे के सारे काम में हमारा ये एसिमुलेट एनर्जी या फिर जो एनर्जी रिलीज होता है उसी खाने से, उसी का ही यूज किया जाता है, और उसी को ही क्या कहते हैं बच्चों, Assimilation. तो Assimilation अगर आप पूछता है तो क्या बोलोगे, the conversion of absorb food in complex substances such as protein, vitamins required by the body is called assimilation. जिस प्रोसेस में वो डाइजेस्टेड फूड से प्रोटीन, विटामिन्स, मिनरल्स ये सारे के सारे रिलीज होंगे, इसी प्रोसेस को क्या कहा जाता है बच्चों, Assimilation कहा जाता है। देन फाइनली क्या होता है बच्चों, हम जब भी, भी खाना खाते हैं कुछ ऐसे भी सब्सटेंस हमारे खाने में रह जाते हैं जो कि हमारे बॉडी के लिए जरूरत नहीं है, या फिर जिसका हमारे बॉडी को जरूरत नहीं है, फिर बॉडी डाइजेस्ट ही कर नहीं पाता, इसको ब्रेक डाउन कर नहीं पाता, और वो सारे के सारे सब्सटेंस क्या होते हैं, अनडाइजेस्टेड सब्सटेंस होते हैं। और लास्ट प्रोसेस में क्या होता है, वो जितने भी अनडाइजेस्टेड फूड रह जाते हैं या फिर अनडाइजेस्टेड सब्सटेंस रह जाते हैं, ये सारे के सारे क्या होता है, हमारे बॉडी से रिमूव हो जाते हैं, और उसी प्रोसेस को क्या कहा जाता है बच्चों, this particular process is known as egestion. Egestion का मतलब क्या होता है, the removal of waste material from the body. ये क्या होता है, Egestion. जो कुछ भी हमारा बॉडी में डाइजेस्ट नहीं हो पाता या फिर पच नहीं सकता हमारे बॉडी के अंदर, ये सब कुछ क्या होता है, in the form of faeces हो गया, ये क्या होते हैं, बाहर रिलीज हो जाते हैं। And the process of releasing of faeces is also known as defecation भी बोल के कहा जाता है। समझ में आया बच्चों? सबसे पहले क्या किए हम लोग, खाना खाए, वो खाने के साथ क्या हुआ, वो सारे के सारे सिंपलर सब्सटेंस में कन्वर्ट हुए, छोटे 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 पीटर में कन्वर्ट हुए। आफ्टर दैट हमारा ब्लड वेसल जो होता है ये फूड को एब्जॉर्ब कर लेता है और हर एक सेल में पहुंचाता है, और फूड जो होता है वो हर एक सेल में पहुंचने के बाद क्या होता है, वहां से एनर्जी रिलीज होते हैं, वहां पे सारे के सारे आपका जो है वो कन्वर्ट होते हैं, किसमें, प्रोटीन, विटामिन, इन सब में आपका कन्वर्ट होता है, उसको क्या कहा जाता है, Assimilation कहा जाता है। बट लास्टली क्या होता है, कुछ ऐसे भी फूड्स रहते हैं जो कि डाइजेस्ट नहीं हो पाता और वो सारे के सारे जो है हमारे बॉडी से रिलीज हो जाता है, और उसी प्रोसेस को क्या कहा जाता है बच्चों, Egestion कहा जाता है। देखो बच्चों, ये दोनों के दोनों जो टर्म है, Ingestion और Egestion, काफी क्लोज रिलेटेड टर्म है। इसी के लिए इसमें क्या होता है, इन दोनों के बीच में डिफरेंशिएट बिटवीन भी आपको ज्यादा से ज्यादा पूछा जाता है। What is the differentiate between ingestion and egestion. Ingestion मतलब टेकिंग ऑफ फूड और Egestion मतलब क्या होता है, रिलीजिंग ऑफ फूड। समझ में आ गया बच्चों? तो बच्चों इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं Digestion in ह्यूमन। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।